हाई दियर स्टुडांट वेल्कम टो एग्जुकेशन में आधिस है हम मैं पास्ट बोर एक्जाम के कुश्चन का सोल्यूशन यह पर देख रहे है तो उसमें स्टेप्र नमबर वन के कुश्चन है कि कि सो देट दो वन अनली वन आउट और एंड प्लस तू और एंड प्लस फोर इस डिविजिवल बाई थ्री वेर एंड इन पॉजिटिव इंटिजर क्या बोर्ड की से टुथाज़न के एक्जाम में कोश्चन था पर एक बहुत इंट्रेस्टेट कोश्चन है और इसे जो प्लिशन देखते है कि क्या कहा है three से डिविजीबल वह ना एसा नमबर है गीवन नमबर और और एंड प्लस टू और एन प्लस पॉर के तीन नमबर हमें यह तो एन फिक्रों और ल्कार और यहापे क्या काहे वो थ्रिस दिवल तो यहापे एन इज़ दिविघियबल भाई एन जो एनी पोजिटीव इंचेजर एन फोजिटीव इन एनी पोजिटीव इंटीजर िऩार, उन्टीवेडिंग उससे हम क्या वोड्ट, वीच डीवेजबल बाई त्री, वीच डीवेजबल बाई 3, क्यां आन डीवेडिंग एंड बाई 3, या ओन्टीवेडिंग एंड भाई 3, एन को 3 से डीवेड करेंगे, एन बाई 3 उस टाइम पर आपको कोशंट क्या मिलेगा लेट क्यों इस कोशंट एन आर बी आर इस रिमेंडर आर होगा और रिमेंडर होगा देन तो में यह पर लिखते क्या होगा आर युक्लिड अलगोरिधम आर इस इकोल्टो शरी एन इस इकोल्टो क्या होगा 3Q प्लस R और R की वेल्यू क्या होते है less than or equal to r less than b less than b यानि कि यहां पर b is equal to में क्या लिया है 3 लिया है तो r की value क्या होगी so the r so r is equal to 0 1 and 2 0 1 and 2 और यहां पर r is equal to जब हम 0 लेंगे okay when we take r is equal to 0 4 r is equal to 0 n is equal to 3 q n है वो क्या है 3 से divisible है okay तो n is divisible by 3 then kate m2 कर्णी को क्योंकि आप कोई आप मैंने क्या आप क्या क्या क्यू इंटीजर लिया है कि ना क्या क्यूं इसलिए वह तुरी से डिवाल है अब क्या करते हैं प्लस टू लिखते हैं यह लिगते हैं इन प्लस तू तो n is equal to n is equal to n is equal to n is equal to r is equal to 0 के लिए और r is equal to 1 के लिए n is equal to 3q plus 1 क्या होगा 3q plus 1 होगा और उस टाइम पे आप अब क्या करो कि n प्लस 2 है तो दोनों साट आप तो एड कर देते हैं तो n plus 2 और 3q plus 1 plus 2 क्या एडिंग बोथ साइड टू एड बोथ साइड तो क्या होगा n plus 2 और यहापे आप देख सकते हो तो 3q plus 1 plus 2 कितना होगा 3 होगा तो 3q plus 3 उसमें चाप 3 को मन निकाल लो तो 3q plus 1 okay n plus 2 is divisible by 3 n plus 2 is n plus 2 is equal to 3 q plus 1 so n plus 2 is divisible by 3 और लास्ट वन जो n plus 4 दिया है तो उसके लिए फस्ट अबले आप यह फोर आर इस इकोल टू के लिए n is equal to क्या होगा 3 q plus 2 होगा अब क्या करो दोनों साइड एड 4 करो एड 4 बोथ साइड दोनों साइड जब आप 4 एड करोगे तो क्या होगा n plus 4 is equal to 3 q plus 2 plus 4 कि ना होगा 6 होगा यहाँ पेसे 3 कोमान निकान लो तो क्या होगा 3 q plus 2 क्या होगा 3 q plus 2 तो 3 के मल्टिपल में है तो क्या होगा n plus 4 is also divisible by 3 3 so n plus 4 is divisible by 3 यह n plus और यह वो भी क्या है divisible by 3 हैंस तो यह मेरी आपे जो प्रूव करना था वो हो गया है 1 and only out of 1 1 and only out of 1 is 1 and only 1 out of n n plus 2 n plus 4 is divisible by by 3 when n is equal to any positive integer where n is equal to any positive integer okay thank you for watching our videos और ऐसे जो नहीं नहीं जो बोड के exam के solution और जानने के लिए अमरे से नहीं को सब्सक्राब करना भूलना नहीं thank you very much to learn